दिपावली का सीजन आ रहा है और हम सब दिपावली पर गनेश जी की पुझा करते हैं लेकिन हमने कभी नहीं सोचा कि हम दिपावली पर गनेश जी की पुझा क्यूं करते हैं लक्षमी मा को ही क्यूं पूछते हैं Of course I am going to talk in the later video about my Lakshmi also लेकिन गणेश जी की दिपावली पर ही क्यों आखिर क्या पॉपस है इसका चलिए आपको बताती हूं इस से हम समझेंगे गणेश जी के family tree से गनेश जी और उनके family tree को समझी और फिर मैं आपको इसकी depth में लेके जाओंगी गनेश जी की शादी हुई उनकी दो wives हैं सिद्धी और रिध्धी इन दो wives से उनको दो बेटे हुए शुब और लाब जो आप अपनी books पर भी जब बनाते हैं स्वास्तिक जब नई books बनाते हैं वो गनेश जी के बेटे हैं शुब और लाब अब ये शुब और लाब जो हैं इनकी दो मतलब इन्हों ने भी शादी करी तो इनकी wives के नेम है तुष्टी और पुष्टी अब इनसे गनेश जी के दो grandsons भी जिनका नाम है आनंद और प्रमोद अब ये family tree की बात मैं आप से क्यों कर रही हूं this is the secret behind Ganesh ji. गनेश का मतलब होता है गन के ईश यानि की एक group के देवता एक group के master गणों के ईश तो अगर आपको master बनना है तो गनेश जी उसमें आपके helpful है अब गनेश जी को जब हम पूचते हैं या गनेश जी जो हमारी life से obstacles निकालते हैं गनेश जी की qualities जब हम imbibe करते हैं तो हमारे दो साथी हो जाते हैं रिद्धी और सिद्धी जो गनेश जी की vibes है रिद्धी means success and सिद्धी means skillful यानि कि अगर आप अपनी जिंदीगी से obstacles को remove करेंगे आप skillful बनेंगे इसमें तो आप successful अपने आप बनेंगे that means रिद्धी और सिद्धी का रो सब कुछ अच्छा अच्छा होगा auspicious होगा और लाब भी होगा यानि की gains भी होंगे तो जब आपकी जिंदगी में शुब और लाब होंगे तो आपको दो और partners life में मिलेंगे जो शुब और लाब की vibes हैं तुष्टी और पुष्टी तुष्टी means satisfaction जब gains होते हैं तो कितनी satisfaction होते हैं तुष्टी means satisfaction and पुष्टी means healthy one यानि कि जो हमें health देती हैं अच्छी सिरफ अच्छे सब कुछ अच्छा चले और तब या ठीक ना चले इसकी भी क्या sense है तो पुष्टी means re-affirming and also means the healthy one तो इससे जब आपकी जिंदगी में health अच्छी चलती है आप satisfied होते हैं तो इ without a reason happy and promote means सुख हमें सुख भी मिले और हमें खुशी भी मिले आनन्द भी मिले तो गणीजी से हम कैसे नीच आते हैं अगर आप obstacles को remove करते हैं आप अपनी जिंदगी में problems को remove करना सीखते हैं तो आप skillful होते हैं आप successful होते हैं जब आप skillful or successful होते हैं रिद्धी मा और सिद्ध की जाती हैं यानि की आप की जिंदगी में सब अच्छा अच्छा होता हैं और साथ-साहचा आपको gains होते हैं आप satisfied होते हैं और अपनी health का भी क्याल होते हैं इसारी चीजी हो जाती है है तो in the end आप happy रहते हैं without a reason always blissful और आप के जंदगी में सुख को अब आप समझे कि गणेश जी की पूजा दिपावली पर क्यों की जाती है I wish you a very very happy and prosperous Diwali भगवान करें ये साल आपके लिए बहुत सारी खुश्यां लेकर आए और हर साल आपकी प्रोग्रेसो में you become a better version of yourself